Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel Apna Vidyalaya. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे
क्लास ट्वेल्थ हिंदी के very very most important topic जो आपके क्लास टेंथ के लिए भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आता है। कंफर्म है कि ये आपके जो टॉपिक है, ये जो एक और दो नंबर वाले टॉपिक होते हैं, ये आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आते हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपको बताएंगे paryayvachi shabd, जिसको anekarthi shabd कहते हैं। anekarthi shabd का मीन्स हो गया या paryayvachi shabd का मीन्स होता है कि एक शब्द जिसके अनेक अर्थ हो उसे ही anekarthi shabd या paryayvachi shabd कहते हैं। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट anekarthi shabd और ये रहा बोर्ड एग्जाम का पेपर कॉपी। इसमें हम आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से आते हैं anekarthi shabd, कितने नंबर के आते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो anekarthi shabd है वो निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखने होते हैं, ठीक है। ये पर्यायवाची आपके board exam class twelfth Hindi में दो नंबर के आते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है तीन दिए होते हैं, अर्क, द्विज और पतंग, ठीक है। इसमें से आपको क्या करना है कि किसी एक का, जैसे यहाँ पे द्विज का या अर्क का या पतंग का, इसका दो दो आपको इसका मीन्स कि दो अर्थ लिखना है, ठीक है। दो paryayvachi shabd लिखोगे, अगर एक ही लिखेंगे तो वन मार्क्स मिलेंगे, अगर दो लिखेंगे तो पूरे के पूरे टोटल आपको दो मार्क्स मिलेंगे, दो नंबर मिलेंगे। तो यहाँ पे हम आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट कुछ paryayvachi shabd के बारे में बताएंगे किस प्रकार, ठीक है, आप इस वीडियो में देखिए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे anekarthi shabd tric के माध्यम से समझेंगे, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट anekarthi shabd है और सौ परसेंट फुल गारंटी है कि ये आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आएंगे, ठीक है। इससे पहले कि आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको हमारी एक एक बात समझ में आएगी, क्योंकि हम बीच बीच में आपके एग्जाम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक और बातें भी बताते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए, क्योंकि एज ए टॉपर, तो यहाँ पे देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारे anekarthi shabd कौन से देखेंगे। इससे पहले कि एक हमारा second channel है technical lovely, अगर आप लोग जितने लोग सब्सक्राइब किए बहुत अच्छा है, अगर नहीं सब्सक्राइब किए तो वो लोग प्लीज़ जाकर कर ले, ठीक है, प्लीज़ सपोर्ट करिए हमें भी। तो यहाँ पे देखिए हमारा फर्स्ट रहा अज, ठीक है, जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये anekarthi shabd है अज, और ये आपके बोर्ड एग्जाम में लगभग कई बार आ चुके हैं और बहुत ही मोस्ट है। अज, अज मीन्स देखिए इसका जो पर्यायवाची होता है अज होता है, इसे संस्कृत के शब्द में जो बकरी होते हैं या बकरा उसको अज कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अज मीन्स हो गया एक बकरा, और एक अज किसको कहते हैं, ईश्वर को अज कहते हैं, और अजन्मा यानी कि जो जन्मा ना हो, अजन्मा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने तीन तीन आपको अर्थ बता दिया कि अगर आपको दो बिल्कुल हार्ड लगते हो तो आपको यहाँ पे तीन हमने बता दिया, तीनों आप लर्न कर लो, जो आपको अच्छा लगे इसमें से दो आप ठीक है, चूज करके लर्न कर सकते हो। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा अनंत। अनंत मीन्स होते हैं इनफाइनाइट, ठीक है। इसका मीन्स क्या होता है, जो आकाश है वो क्या है, अनंत है, उसकी कहीं सीमा नहीं है। तो वही कहा गया है अनंत। अनंत आप किसको कह सकते हो, आकाश को, अंतरहित कह सकते हो और विषाणु, ठीक है। विषाणु भी क्या होते हैं, अनंत होते हैं, बहुत सारे संख्याओं में होते हैं, गिना नहीं जा सकता। तो यहाँ पे अनंत हो गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा अंबर, ठीक है। अंबर मीन्स होता है आकाश, ठीक है। आकाश को क्या कहते हैं, अंबर। सॉन्ग भी निकले हैं आकाश पे, अंबर पे, तो यहाँ पे आप सॉन्ग के माध्यम से भी याद कर सकते हो। अंबर मीन्स आकाश हो गया और अंबर एक कहते हैं वस्त्र को, ठीक है। अपने कपड़े को क्या कहते हैं, वस्त्र को भी अंबर कहते हैं। और एक होता है एक इत्र, ठीक है। इत्र जो होता है देवताओं को, अल्लाह को, गॉड को इत्र के माध्यम से उनके प्रस-, उनको प्रसन्न किया जाता है, तो वही एक प्रकार का इत्र है, ठीक है, जो केमिस्ट्री के द्वारा बनाए जाते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा अमृत। अमृत में होता है कि न मरा हुआ। अगर कोई मनुष्य या इंसान या कोई भी जंतु जीव अगर अमृत पी ले तो कहा जाता है कि वो कभी भी नहीं मरेगा, तो वही कहा गया है कि न मरा हुआ, ठीक है, मीन्स कि अमर हो जाएगा, वो कभी नहीं मरेगा तो क्या हो जाएगा, अमर हो जाएगा। और जल, जल को भी क्या कहते हैं कि ये अमृत है, क्योंकि जल ही जीवन है, जल के बिना हमारा जीवन नहीं है। तो यहाँ पे फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा अक्र, ठीक है। नेक्स्ट रहा अर्क, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के पेपर में भी आए थे अर्क, ठीक है। इससे भी आप लोगों को काफ़ी कॉन्फिडेंस हो गए होंगे कि ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अर्क मीन्स हो गया अग्नि, ठीक है। अग्नि किसको कहते हैं, आग को कहते हैं। और एक अर्क होता है सूर्य, अर्क जल दिया जाता है ना अर्क को, तो वही यहाँ पे सूर्य। और एक अर्क कहते हैं मदार का पौधा। मदार के पौधे को आप लोग देखे हो, देखे होंगे जरूर आप लोग, तो मदार का पौधा, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा, नेक्स्ट रहा अर्थ। अर्थ मीन्स होते हैं धन, ठीक है। लोग कहते हैं कि हमारी आर्थिक स्थिति क्या हो गई है, कमज़ोर हो गई, मीन्स कि उन-, उसके पास, उनके पास धन की कमी हो गई है, तो वही अर्थ मीन्स हो गया धन। और अर्थ मीन्स हो गया कारण। आप लोग कहते हो कि इस क्वेश्चन का अर्थ क्या है, ठीक है, तो क्या कारण क्या है। और एक अर्थ हो गया तात्पर्य, आपका अर्थ क्या है, मीन्स कि तात्पर्य आपका क्या है, यहाँ पे आपकी इस बात की तात्पर्य क्या है, इस तरह आप कहते हो, ठीक है। तो इसको भी आप लोग लर्न कर लो। फिर उसके बाद नेक्स्ट है अली। अली मीन्स होता है देखिए भौरा। अली मीन्स क्या होता है, भौरा होता है, कोयल होती है और बिच्छू भी होता है अली मीन्स। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा आग, आग मीन्स हो गया गर्मी, ठीक है। आग जहाँ जलती है वहाँ क्या होता है, गर्मी उत्पन्न होता है, तो यहाँ पे गर्मी। और ये लोग कहते हैं कि हमारे दिल में आग फूक रहा है, मीन्स कि ईर्ष्या हो रहा है एक दूसरे के प्रति, ठीक है। यहाँ पे आग का अर्थ ये हो गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा आरंभ करना, ठीक है। आप कोई भी कार्य को आरंभ करते हो श्री गणेशाय नमः या अदर कोई भी गॉड का नेम लेकर, तो यहाँ पे वही आरंभ करना है। आरंभ मीन्स हो गया शुरुआत करना, ठीक है, या श्री गणेशाय, देखिए यहाँ पे हमने जो बोला वही है। तो फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा उत्तर, ठीक है। उत्तर मीन्स होते हैं जवाब देना, आपका इस बात पे क्या उत्तर है, आप लोग कहते हो ना, कहते होगे। उत्तर मीन्स हो गया जवाब। और एक होता है उत्तर, यानी लोग कहते हैं बात बात में कि आपके उत्तर के पीछे हमारा घर है, मीन्स कि पीछे, ठीक है। और फिर उसके बाद एक उत्तर का अर्थ हो गया दिशा, क्योंकि पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ठीक है, तो वही हो गया दिशा। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा कनक। कनक को क्या, क्या कहते हैं, सोना और धतूरा, ठीक है। कनक मीन्स क्या हो गया, सोना और धतूरा। तो ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कनक, इसमें हमने जितने भी anekarthi shabd लिया वो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद नेक्स्ट रहा कर। कर मीन्स होता है, एक देखिए होता है टैक्स, ठीक है। आप लोग कहते हो कि हमने यहाँ पे इतना कर दिया, ये हो गया टैक्स, पुल टैक्स होते हैं, तो वही यहाँ पे। और एक होता है कर मीन्स हाथ, ये भी बहुत ही मोस्ट है, आप लोग इसको भी लर्न कर लीजिए। तो ये रहे हमारे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट paryayvachi shabd जो आपके बोर्ड एग्जाम में दो नंबर के आते हैं। और इसके अलावा भी आपके क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के अलावा भी अगर आप क्लास ट्वेल्थ पास है तो ये आपके अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये paryayvachi shabd आते हैं, इसलिए आपको इसको बहुत ही ध्यान से समझना होगा और याद करना होगा। ओके, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे और हाँ, कमेंट करना आप लोग मत भूला करिए, क्योंकि I am very क्योंकि हम आपके कमेंट से वेरी एक्साइटेड होते हैं, ठीक है। I am very excited your comment. तो आप लोग प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर किया करिए और लाइक किया करिए, ठीक है। आप सभी लोग अपने फ्रेंड्स में भी शेयर किया करिए।
तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे द्वारा भेजी गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। कमेंट करना ना भूलें। Thank you, all the very best, bye.